ओम शांति। निष्काम सेवाधारी बाबा हम बच्चों को मुक्ति, जीवन मुक्ति का रास्ता स्पष्ट करते हैं और विश्व का मालिक बनाने के लिए हमें ऊंचे से ऊंची पढ़ाई पढ़ा रहे हैं। तो आज 22 जून के महावाक्यों को जो हमने सुना उन्हें फिर से रिवाइज करते हैं। आज की मुरली की विशेष बातें इस प्रकार हैं। शिव बाबा संगम पर आकर क्या करते हैं? वर्षा देते हैं, मुक्ति धाम ले जाते, मनुष्य से देवता बनाते, सबको वापस ले जाते, स्वर्ग की स्थापना करते, विश्व का मालिक बनाते, देवता धर्म की स्थापना कराते। हम बच्चे क्या जानते हैं? विनाश ज़रूर होगा, मौत सामने खड़ा है, ज्ञान का तीसरा नेत्र मिला है, बाप से स्वर्ग का वर्षा ले रहे हैं, सुख धाम और शांति धाम की कैसे स्थापना हो रही है। पाँच हजार वर्ष बाद हम आकर फिर से ब्रह्मा द्वारा शिव बाबा के बच्चे बनते हैं वर्षा पाने के लिए। ड्रामा अनुसार कौन-कौन सी बातें सर्टेन हैं? एज, डेथ, राजधानी की स्थापना, हम फिर से अपना राज्य स्थापन कर रहे हैं। बाबा ने रावण के विषय में क्या बताया है? रावण दुख देता है, रावण ने सीता को चुराया, रावण को हर वर्ष जलाते हैं, रावण की हर वर्ष एफिजी बनाते हैं, रावण को दिन प्रतिदिन बड़ा बनाते जाते हैं, रावण के कारण कर्म की भोगना, बीमारी आदि होती है, रावण की प्रवेशता के कारण मनुष्य जो भी कर्म करते हैं वह विकर्म बन जाते हैं। इस कलयुगी सृष्टि पर देवता बनने से पहले स्थूल रूप में क्या-क्या होने वाला है? आसुरी सृष्टि का विनाश होगा, चारों तरफ हाहाकार मचेगा, नेचुरल कैलामिटीज आएंगी, मूसलाधार बरसात होगी, पांच तत्वों की खाद मिल जाएगी। बाबा ने धर्मों के बारे में कौन सी बातें स्पष्ट की हैं? धर्मशास्त्र सिर्फ चार हैं। गीता धर्मशास्त्र है जिससे बाबा तीन धर्म अभी स्थापन कर रहे हैं, फिर इस्लामी, बौद्धि और क्रिश्चियन। क्रिश्चियन का एक ही धर्मशास्त्र है बाइबल। आदि सनातन है ही देवी देवता धर्म। बाबा अब फिर से देवी देवता धर्म की स्थापना करते हैं। आदि सनातन देवी देवता धर्म सबसे बड़ा होना चाहिए। बाबा आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना कर बाकी सबको मुक्ति धाम में ले जाते हैं।
आदमशुमारी के बारे में बाबा ने क्या बताया? भारत प्राचीन खंड है, इसलिए इसकी आदमशुमारी सबसे जास्ती होनी चाहिए। पाँच हजार वर्ष से आदि सनातन देवी देवता धर्म की वृद्धि होती रहती है, बाकी और तो आते ही हैं पच्चीस सौ वर्ष के बाद। इस्लामियों की आदमशुमारी कम होनी चाहिए। फिर थोड़े समय बाद बौद्ध धर्म वाले आते हैं तो उन्हों में थोड़ा फर्क होना चाहिए। यहाँ क्रिश्चियन और बौद्धि बेशुमार हैं, देवताओं का नाम ही नहीं। हम बच्चों को धारणा किन बातों की करनी है? बाप समान महिमा योग्य बनना है, पारलौकिक बाप से पवित्रता का वर्षा लेना है, श्रीमत पर अपने तन मन धन से एक आदि सनातन देवी देवता धर्म की स्थापना करनी है, आपस में लड़ना नहीं है। ये थी आज की मुरली की विशेष बातें। बाबा ने हमें छोटी बड़ी सब बातों के बारे में शिक्षा दी। आज हम अटेंशन रखेंगे, किसी के साथ भी कोई भी बात हो तो लड़ना नहीं है और जो बाप की महिमा है वो स्वयं में धारण करनी है। कमेंट बॉक्स में लिखकर अवश्य बताइएगा कि आज की मुरली से कौन सी बात आपको बहुत अच्छी लगी जिससे आप धारणा में लाएंगे। ओम शांति।